हेलो एवरीवन, अगर आप लोग RPSC Assistant Professor की प्रिपरेशन कर रहे हैं और स्पेशली अगर आप इसमें व्यावसायिक प्रशासन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में RPSC Assistant Professor का एग्जाम देने वाले हैं, तो मैं आज आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज लेके आया हूं। हम इसको एज अ गुड न्यूज़ ले सकते हैं, हम इसको एज अ चैलेंज ले सकते हैं, हम इसको एज अ डिफिकल्टी भी ले सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि हमारी प्रिपरेशन कैसी है और हम इस इंफॉर्मेशन को किस तरह से लेते हैं। लेकिन मैं गारंटी से कह सकता हूं ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत काम आएगी। और अगर आप RPSC Assistant Professor का एग्जाम बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन व्यावसायिक प्रशासन में देने वाले हैं तो ये चीज आपके बहुत काम की है। क्या मैं आपको ये बता रहा हूं कि जैसा कि हम सब जानते हैं कि Form अब नहीं फिल हो रहे हैं, Form बंद हो चुके हैं, हम सब ने अपना अपना RPSC Assistant Professor का Form फिल कर दिया है। तो क्या आपको ये चीज पता है कि किस सब्जेक्ट में कितने फॉर्म्स फिल हुए हैं? फटाफट हम लोग ये चीज देख लेते हैं। स्पेशली बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर रहा हूं मैं कि किस कैटेगरी में कितने Form फिल हुए हैं। तो फटाफट देखो, अगर आपने ईडब्ल्यूएस से Form फिल किया है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से, तो टोटल 508 कैंडिडेट हैं जिनके साथ आप कंपीट करने वाले हैं। अगर आपने जनरल कैटेगरी में Form फिल किया है तो 2417 कैंडिडेट हैं, 2417 जिनके साथ आप कंपीट करने वाले हैं। अगर आप एमबीसी नॉन क्रीमी लेयर्स में आते हैं तो इसमें टोटल 113 लोगों ने Form फिल किया है, 113। अगर आप ओबीसी क्रीमी लेयर में आते हैं तो टोटल 23 जनों ने Form फिल किया है। अगर आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो एक हजार चार सौ तिहत्तर, one thousand four hundred and seventy three लोगों ने Form फिल किया है। अगर आप एससी कैटेगरी में आते हैं तो 533, 533 लोगों ने ये Form फिल किया है। और अगर आप एसटी कैटेगरी में आते हैं तो 238, 238 लोगों ने Form फिल किया है। ये मैं आपको बता रहा हूं सिर्फ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, व्यावसायिक प्रशासन में कितने कैंडिडेट्स ने किस कैटेगरी के अंदर Form फिल किया है। और अगर मैं आपके सामने टोटल डेटा रखता हूं तो टोटल हमारी जो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की पोस्ट है वो कितनी है बताओ? टोटल पोस्ट है 71 और 71 पोस्ट पे कितने जने कंपीट कर रहे हैं? 71 पोस्ट पे 5305 लोग कंपीट कर रहे हैं। 5305 पीपल्स हैं जिनके साथ आप एग्जाम देने वाले हैं। क्लियर? मींस ये मान के चलो कि अगर आपको बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की इन 71, 71 पोस्ट में से एक पोस्ट चाहिए तो आपको कितने जनों से लड़ना है? आपको 5305 लोगों से कंपीट करके टॉप 71 में आना पड़ेगा।
अब क्या है इसकी मैथ्स, जो मैं सोचता हूं, ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है और मेरी अपनी गणित है, ठीक है। क्या देखो, लास्ट टाइम जब हमने एग्जाम दिया था या लास्ट टाइम जो भी पेपर हुआ उसकी अटेंडेंस थी अप्रोक्स 50%। कितनी अटेंडेंस थी? 50% मींस आधे लोगों ने एग्जाम दिया ही नहीं था, क्योंकि सेंटर्स दूर दूर आते हैं तो ज़्यादातर लोग इस चीज़ को अवॉइड करते हैं कि वो एग्जाम देने नहीं जाए अगर प्रिपरेशन नहीं है तो। तो अगर मैं मान के चलूं कि 50% लोग एग्जाम नहीं देने वाले हैं तो 5305 लोगों में से मैं अपने आप ही ये अज्यूम करके चल रहा हूं कि एग्जाम देने जाएंगे 2500, 2500 लोग पेपर देने जाएंगे। इन ढाई हज़ार लोगों में से भी अगर मैं मेरी मैथ्स के हिसाब से सोचता हूं तो आप ये मान के चलिए कि 1500 कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनकी प्रिपरेशन नहीं होती है और जो फर्स्ट टाइम उस एग्जाम को देने वाले हैं विदाउट एक्सपीरियंस। तो इन 1500 को भी अगर आपकी बहुत अच्छी प्रिपरेशन है तो ये मैं ये मानता हूं कि इनसे भी कंपीट नहीं होगा। अगर आप रियलिटी में बहुत अच्छी प्रिपरेशन के साथ एग्जाम देने वाले हैं तो मैं ये मान के चलता हूं कि 1000 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनसे आपका कंपटीशन होगा फॉर 71 पोस्ट, 71 पोस्ट के लिए आपको 1000 लोगों से कंपीट करना है। क्लियर? क्यों मैंने आपको ये बताया कि ये अपने ऊपर डिपेंड करता है, हम इसको एज अ चैलेंज ले रहे हैं या हम इसको एज एन अपॉर्चुनिटी ले रहे हैं या हम इसको एज अ गुड न्यूज ले रहे हैं या एज अ डिफिकल्टी ले रहे हैं, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम कैसे ले रहे हैं। मैं तो इसको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी लेके चल रहा हूं कि अगर मुझको Assistant Professor का एग्जाम क्लियर करना है तो मैं 1000 पर्सन से अच्छे से कॉम्पीट करूंगा और इस 71 में से एक पोस्ट मेरी होगी। तो आप लोग भी मेरे साथ इस सोच के साथ इस कैटेगरी वाइज ऐसे डिस्कशन करके इन चीजों पे चल सकते हैं। तो आपके लिए एडवांस में good wishes, good luck, best of luck and all the best. अगर आप Assistant Professor की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं आपको ये चीज जरूर बताना चाहूंगा कि हमारा कोर्स BADM Assistant Professor चल रहा है 399 रुपीज में, three nine nine nine, three thousand nine hundred and ninety nine rupees में हमारा कोर्स अवेलेबल है rpsc adda की वेबसाइट पे, rpsc adda के एप्लीकेशन पे। तो आप अभी प्ले स्टोर पे जाएं, rpsc adda ऐप को इंस्टॉल करें और उसके अंदर हमारा course RPSC Assistant Professor BADM में एनरोल हो जाएं। सिर्फ 3999 में हम आपको ये कोर्स प्रोवाइड करने वाले हैं, तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में कंप्लीट कोर्स, और अपनी प्रिपरेशन मेरे साथ बहुत अच्छे से प्रिपेयर करें ताकि हम इस एग्जाम को क्लियर कर सकें। Good luck, best of luck and all the best to you all.